Hi everyone, welcome back to my channel. और अब हम करने वाले हैं एक ट्रिग्नोमेट्रिक सीरीज़ के सॉल्यूशन को फाइंड, जो कि हमारी इनफाइनाइट सीरीज़ है। और देखो, हमें इस सीरीज़ का सम फाइंड करना है, तो इसको फाइंड करने के लिए let's see what shall we do. ठीक है, अब देखो इसको फाइंड करने के लिए ना हमने देखा कि हमारे पास ये इनफाइनाइट सीरीज़ है, तो हमने लिया limit n tends to infinity this nth term, कौन से nth term, tangent inverse of 1 by n square plus n plus 1, ये वाली सीरीज हो गई भाई हमारे पास। अब देखो अब क्या करें, अब इसको सोल्व करने का तरीका, अरे हाँ देखो इसको कैसे सोल्व करते हैं, आपको एक अलग तरीका बताती हूँ। यहाँ पे ना इसको limit n tends to infinity को सेम रखो, और यहाँ पे क्या किया, इस टेंजेंट इनवर्स को भी सेम रखा। यहाँ से नीचे से ना मैंने वन को आगे लिखा प्लस में, जो बाकी की दो टर्म्स है ना उसमें से मैंने एन कॉमन ले लिया इनटू एन प्लस वन। आपको कुछ याद आ रहा है? अगर मैं ऊपर कुछ ऐसी टर्म बना दूं जिनमें इनका डिफरेंस हो, कैसे? अगर मैं एन प्लस वन में से एन माइनस कर दूं तो ये आपको ऐसा नहीं लग रहा कि tangent inverse a minus b over one plus a b? अरे हाँ, ये वही है। देखिए कैसे, tangent inverse of a minus b, a क्या है एन प्लस वन, बी क्या है एन है, अरे वही तो है ना। अरे देखिए मैं बताती हूँ आपको फॉर्मूला क्या था। फॉर्मूला था हमारा tangent inverse of a minus b is equals to tangent inverse of a minus b over 1 minus a b. A की वैल्यू हमारे यहाँ पे n प्लस वन है, b की वैल्यू हमारे पास n है, और हमने सिर्फ ये फॉर्मूला यूज़ किया है। अब देखो, अब अरे इसके आगे लिमिट भी तो थी भाई, भूल जाते हो ना। देखो अब क्या बना हमारे पास कि limit n tends to infinity this tangent inverse x is remaining here, और देखो n प्लस वन और फिर माइनस एन, भाई इस n से ये वाला n कैंसिल हो गया, तो बचा क्या कि limit n tends to infinity tangent inverse of one. अब n की टर्म तो कोई बची ही नहीं, तो लिमिट को हम हटा के only tangent inverse of one लिखते हैं। अब टेंजेंट इनवर्स ऑफ वन को देखो, टेंजेंट इनवर्स तो सेम, अब टेंजेंट की वन वैल्यू किस पे होती है, पाई बाय फोर पे, तो मैं इसको वन को वन को लिख दूं मैं tangent of pi by four, this will be one, tangent inverse of tan x this is one, तो पाई बाय फोर आ गया हमारा आंसर। अब चेक करते हैं कि हमारे आंसर में पाई बाय फोर है या नहीं। अरे वाह, देखो इस सेकेंड ऑप्शन मेरा तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो ये सीरीज आई हमारी कौन सी, कि tangent inverse of one by three plus tangent inverse of one by seven up to this nth term up to so on, इस तरह की इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री की सीरीज का सम हमारा पाई बाई फोर है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में आप अपने फीडबैक दे सकते हैं। Thank you.